हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजों ने कांग्रेस को शॉक दिया और शुरू में बीजेपी को भी हैरान कर दिया। ऐसे मौके कम ही होते हैं जब चुनाव के दिन दो मुख्य प्रतिद्वंदी पार्टियां हों और दोनों ही जीत का जश्न मनाने का उनको मौका मिले। हरियाणा में कुछ ऐसा ही हुआ, जहां कांग्रेसियों ने भी जलेबी खाई और बीजेपी वालों ने भी जलेबी खाई। कांग्रेसियों ने भी ढोल बजवाए और बीजेपी वालों ने भी ढोल बजवाए। ऐसा इसलिए हुआ कि सुबह करीब एक घंटे तक रुझानों में कांग्रेस जीत हासिल करती हुई दिख रही थी, लेकिन शाम होने तक बीजेपी क्लीन स्वीप करती दिखने लगी और फिर जो फाइनल नतीजे आए उसमें बीजेपी की बल्ले-बल्ले हो गई। और हरियाणा के सत्तावन साल के इतिहास में ऐसा पहली बार किसी पार्टी ने लगातार तीसरी बार सरकार बनाई है। हरियाणा में अड़तालीस सीटें जीतकर बीजेपी ने जीत की hat-trick लगा दी और कांग्रेस सिर्फ छत्तीस सीटें ही जीत पाई। JJP आईएनएलडी का तो मुंह भी मीठा हो गया, लेकिन आम आदमी पार्टी का तो खाता भी नहीं खुला। बीजेपी में जलेबियों का जो दौर शुरू हुआ फिर वो रुका ही नहीं। कांग्रेस के सीटों की तरह कांग्रेस के हिस्से की जलेबियां भी बीजेपी के हिस्से में आ गई। हरियाणा के नतीजों ने बता दिया कि राजनीति की जलेबी तभी स्वाद देती हैं जब वो जनता खिलाए।
हरियाणा विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने hat-trick लगा दी। बीजेपी ने लगातार तीसरी बार विधानसभा चुनाव जीतकर इतिहास रच दिया है। अपने दम पर बीजेपी तीसरी बार राज्य में सरकार बनाने जा रही है। मंगलवार को शुरुआती रुझान जैसे पलटे वो देखने लायक था, लेकिन जिस तरह से बीजेपी ने बढ़त बनाई उससे कांग्रेस हैरान रह गई। बीजेपी को पूर्ण बहुमत तक पहुंचाने के लिए कई फैक्टर्स ने काम किया। इस जीत के पीछे वो फैक्टर है जिससे बीजेपी ने चुनाव में पूरे प्लान के तहत लागू किया। बीजेपी को प्रचंड जीत दिलाने के पीछे सबसे बड़ा फैक्टर है nayab singh saini को चुनाव से ठीक पहले मुख्यमंत्री बनाना, क्योंकि nayab singh saini के मुख्यमंत्री बनने से एंटी इनकम्बेंसी की लहर थम गई और नए चेहरे को जनता में दिलचस्पी बढ़ी और लोगों का बीजेपी के प्रति विश्वास भी बढ़ा। nayab singh saini खुद एक किसान परिवार से आते हैं और इसलिए उनके मुख्यमंत्री बनने से किसानों की नाराजगी भी कम हुई। बीजेपी की जीत में दूसरा सबसे बड़ा फैक्टर रहा दलित वोट बैंक। दुष्यंत चौटाला की पार्टी JJP इस बार चंद्रशेखर आजाद की पार्टी एएसपी यानी आजाद समाज पार्टी से गठबंधन के साथ चुनाव लड़ रही थी, इसलिए दलित वोट बैंक बट गया और JJP की कई सीटें बीजेपी की और कांग्रेस के पास चली गई, जिसका सबसे ज्यादा फायदा बीजेपी को मिला। बीजेपी की जीत का तीसरे सबसे बड़ा फैक्टर किसान, पहलवान और जवान साबित हुए।
कांग्रेस ने पूरे चुनाव में जो फेक नैरेटिव फैलाया था वो नहीं चला। वहीं बीजेपी के मैनेजमेंट ने चुनाव जीतने में बड़ी भूमिका निभाई। प्रत्याशियों का चयन बीजेपी ने बहुत सोच समझ कर किया। जिन प्रत्याशियों के खिलाफ लोगों में नाराजगी थी उन्हें टिकट नहीं दिया गया। वहीं बीजेपी ने बूथ स्तर पर जाकर कड़ी मेहनत की और चुनाव को अपनी तरफ मोड़ दिया। अग्निवीरों के लिए नौकरियों के ऐलान भी सही साबित हुआ। बीजेपी की जीत में जो सबसे बड़ा फैक्टर बताया जा रहा है वो कांग्रेस की गुटबाजी। भूपेंद्र हुड्डा और कुमारी शैलजा के बीच चल रही सियासी खींचतान ने भी कांग्रेस की हार में बड़ी भूमिका निभाई। कांग्रेस कार्यकर्ता आपसी खींचतान में बंट गए और इस गुटबाजी का सबसे ज्यादा फायदा बीजेपी को मिला। हरियाणा की जनता ने कांग्रेस के जाति कार्ड की हवा भी निकाल कर रख दी। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पूरे चुनाव में ये अपील करते रहे कि जातियों में बंटना नहीं है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने हरियाणा की हर एक रैली में एकजुटता का संदेश दिया था। प्रधानमंत्री मोदी और सीएम योगी आदित्यनाथ के बयानों में चुनाव की हवा का ही रुख बदल दिया। जो हिंदू जातियों में बटे दिख रहे थे उन्होंने वोटिंग के समय एकजुट होकर कमल पर मोहर लगाई और नतीजा ये हुआ कि बीजेपी चुनाव जीत गई।
इस रिपोर्ट में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म।